ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि शिवलिंग के ऊपर काली मिर्च क्यों चढ़ाई जाती है। जैसा कि शिव महापुराण में वर्णन है कि भगवान शंकर को काली मिर्च चढ़ाने से दुश्मन परास्त हो जाते हैं, रोग समाप्त हो जाते हैं, घर के कलह समाप्त हो जाते हैं। shiv puran में सूत जी महाराज ने सौनक जी को बताते हुए कहा है कि भगवान शंकर काली मिर्च से बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। जब कभी भी आप शिवलिंग बनाते हैं उसमें काली मिर्च पीस करके यदि शिवलिंग बनाने वाली मिट्टी में डाल दिया जाए तो बहुत बड़ी कृपा महादेव की आप पर होगी। ठीक जैसे आप शिवलिंग पर इलायची लौंग चढ़ाते हैं, ठीक वैसे ही भगवान शंकर को काली मिर्च चढ़ाने से किसी भी प्रकार के रोग नहीं होते, किसी प्रकार के शत्रु नहीं सताते उस व्यक्ति को, और आपके ऊपर किसी भी प्रकार का किया कराया जादू टोने का असर नहीं होता। इसलिए भगवान शंकर को काली मिर्च चढ़ाई जाती। तो अगर आप रोजाना महादेव जी को काली मिर्च नहीं चढ़ा पाते तो जब सोमवार को पूजन करने जाते हैं महादेव का, तो आप पाँच या सात या इक्कीस काली मिर्च लेकर महामृत्युंजय मंत्र को पढ़कर चढ़ा सकते हैं। तो ऐसा करने से सभी प्रकार की अला बला टल जाती है और आपके घर में किसी भी प्रकार की बाधा नहीं रहती। और हाँ, अगर आप अपने घर में शांति चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके घर में कलह ना हो, तो इक्कीस काली मिर्च लेकर इक्कीस बार ओम नमः शिवाय पढ़कर चढ़ा दे शिवलिंग पर, आपके घर में आनंद ही आनंद हो जाएगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि आपने हमारे वीडियो को सुना और देखा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।